हेलो दोस्तों, रेलवे मैध प्रीवियस एरे कुश्चन को इस वीडियो में हम सॉल करेंगे जो कि आरार भी एक्जाम में पूछे गए हैं और आगामी परिक्सने में भी ऐचा ही कुश्चन पूछे जाते हैं तो यह एक प्रैक्टिसेशन है इसलिए आपको पैन पेपर लेकर करके बैठना है और प्रतिये कुश्चन को आपको वीडियो पॉस करके सॉल करना है और उसके बाद आपको इनका सेलीशन देखना है तो चलिए अब हम बिने किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं तो देखे पहला कुश्च दिए गए चक्रुद्धि प्याज से कुशच लिया गया है कि यहां पर देखे एक धन रासी पर 5% वारुसिक व्याज की दर्थ से यहां पर देखे 6305 रुपए है उसी रासी पर समान पी आजकी दर्थ समान अउदिका साधन प्याज कितना होगा यह हमें यहाँ पर बताना है तो देखें चगरुद्ध भी आज हमें दिया गया है और साथ हरन भी आज हमसे यहाँ पर पूछा गया है तो वीडियो पॉस करके आपको जरूर कुशन को सॉल करना है तो देखें यहाँ पर कुशन को एक कुशन को सॉल करने के दू से हम इसको सॉल कर सकते हैं और आपको फॉर्मुलाय याद है तो आप उसमें भी वीडियो की वैल्यू को पूट करके सॉल कर सकते हैं बट यहां पर देखें को फ्रेक्शन वैलियू से जाना आसान रहेगा बागे अगर आप देखें कि साधान ब्याज क्या होता हर साल बराब होगी 15 यहां पर देखें साज 625 प्रतिशत होगी अगर उनको आप याद कर लेते तो आप बहुत जाला समय एक्जाम में बचा लेंगे तो कुछ ही वैल्यू ऐसी होती है जो आपको याद होनी चाहिए जैसे यहां पर पांच परसेंट की है दो साल की निकालना असान होता ह माले यहां पर 5% की रेट है और समय यहां पर 2 साल का लता तो कितनी हो जाती और यहां पर हम इसका कर देंगे तो हो जाएगे 25 पर्तिशाथ तो यह दो साल की क्या है 5% की शक्रीट निकलकर आ जाएगी बार 2 साल के याद नहीं करने तो वैसे ही हो जाती है तीन साल की जैसे माली यह 10% करका आप निकालेंगे नहीं इस से बहतर है कि आप याद के लिए 33.1% होती है यहां पर 3 साल की रेट तो ऐसे अगर याद कर लेते कुछ डाटा को तो आप और भी जल्दी कुशन को सॉल कर लेंगे यह बहुत ज्यादा है बहुत जंगा पर यह काम आता है लेकिन यहां पर हम क्या करेंगे देखें यहां पर हम जैसे कि 5 % 5% का मतलब क्या होता तो देखें 5% का मतलब होता है यहां पर एक बटे 20 इस के ओपर हमें एक कापयाज मिलेगा हमारा हमारा रेशाओ लिख लेते हैं हमआपर देखिए तो प्रेंसिपल रेशा लिख लेता हैमांण का यानिके मिशृधन का कुछ मैंने माना ही 20 क्या है मूल धन है और उस पर हमें एक वियाज मिला तो हमारा मिश्रिधन कितना हो जाएगा 21 हो जाएगा अब देखें समय 3 साल गाई तो 20-20-20-20 इस तरीके से वह जाएगा लेकिन यहां पर हम लिखेंगे नहीं अगर तीन साल का है तो पावर तीन यहां पर लगा देंगे यहां पर क्यूब भी आपको याद होने चाहिए तो क्यूब भी बहुत ज्यादा क्योंकि देखे चगुरुद्धी ब्याज एक ऐसा चैप्टर जहां पर बहुत ज्यादा है कैल्कुलेटिव कुछन भी पूछे जाते है तो यहां पर क्यूब जैसे क्यूब है सक्सेसिव रेट है अगर यह हमें याद होगी तो हम थोड़ा समय एक्जाम में बचा लेते हैं और काफी जल्दी डाटा को समझ कर क्योंकि डाटा इस तरीके से सेट किया जाता है कि अगर आपने थोड़ी सी भी प्रैक्टिस कर रख लिए बीस के बाद आपको कुछ ही याद होने जैसे 212 इसके लावा 31 एकत्यस के लावा 41 कभी है तो यह कुछ याद होने चार पाच अब देखिए हैं पर हमारा जो मिसरिधन यानि कि हमारा मूल दने वह तो 8000 है और जो हमारा मिसरिधन वह कितना है 9261 है तो देखिए यहा तो हमें पांच हजार थीनसो पांच रुपए का यानि यह Metro उफ् Adm कपके नुकलेंगे और किसा थे साल 55% मिलेगा थो साधन we Unidos somethingreal crise कि इनकालबर हम 15% के बराबर होगा तो इसका भी हम क्या करेंगे 15% लगे जो हम से पूछा गया है और अब यहां पर अब इसको हम सॉल करेंगे इसको जागर कितना हो जाएगा यहां पर देखे दो जीरू से तो हम 2-0 कैंसिल कर देंगे यह बारा पंजे सार्ड और हिहां छह था पंजे तीज मतलब यह सीधा सीधा हमें दख रहा है और 5-40 और यहां उजाएगा दिखेंगे यहां पर निंखार के साथ और डबल जीरो ऐसे के लगा देगे मतलम जो हमारा साधार्ण भी आज निकल के आétais कि निकल गया हुआ यहाँ और रुपे निकल के आ नहीं पूछा गया हैं से पूछया था साधराण व्यार्ज घंड हमने अहरां से निकाल लिया लिए प्लेया तो इस PQR का मान कितना होगा इस question को भी हम 2-3 तरीके से solve कर सकते हैं पहले तो हमें अगर formula याद है तो हम directly value को formula में put कर देंगे और दूसरा value putting से हम इसको बहुत जल्दी solve कर सकते हैं value putting से solve करने के लिए भी आपको formula याद होने ही चाहिए कैसे याद होने से यह तो वो भी हम यहाँ पर देख लेंगे तो देखें यहाँ पर दिया गया है कि P plus की Q plus के R यहाँ पर अगर मैं इसको A B की form में लिखू तो देखें यह किसके बराबर हो जाएगा A क्यूब plus के हैं हो जाएगा ये b cube plus के हैं हो जाएगा c cube minus 3abc बराबर ही आजागा देखिए a plus के b plus के c और bracket हो जाएगा यहां पर देखिए a plus के b plus के c का whole square यह formula कुछ आपको याद होने चाहिए क्योंकि competition काफी tough है आपको भी पता है SNA के आप थोड़ी सी नॉर्मल चीजे बढ़के चले जाएंगे और आपका सेलेक्शन हो जाएगा तो देखिए बहुत ज्यादा टाफ है और वेकेंसी भी कम है इसलिए कुश्चन का लेवल भी थोड़ा इस बार अच्छा रहने वाला है रेलवे एक्जाम में भी तो देखि कमान हमें पूछा गया तो वह निकाल लगें क्योंकि देखिए इतने इतने की वैल्यू हमसे पूछी कहीं यहां पर फिर दिया गया देखिए यहां पर A B C का होल स्कॉर कितनी हो जाएका 169 के बराबर हो जाएगा माइनस के ठीए ABBC CA की value यहां पर हमें देदी पहले कितनी 30 तो गुणा हम यहां पर 30 कर देंगे और यहां पर 13 का ऐसे कैसे लिखे लेंगे हम इसको यह यहां पर value चल रही है हमारी 169 में से 90 को माइनस कर देंगे 39 तो इंटू में आ जाएगा है यहां पर कितना यह 79 के 29 यह 27 इसका मतलब यह कि 11 हमारा एक यह option में साथ दिया गया तो यह हो जाएगा 1027 इस question का right answer चाहता आप इसको multiply भी कर सकते हैं 119 हो जाएगे 117 साथ आजाएगा 11 कहरी बचा गई और 137 क्यान में और 11 कितना हो जगई 102 के बराबर तो देखे यह हो जाएगा हमारा 102 के बराबर यहां पर यह जब आप कर सकते हैं इसको जब आपको यह formula याद है अगर आपको formula याद नहीं है तो आप इसको बिना formula के भी कर सकते हैं कैसे घंट कर गए योग कि लेके रहिए लिए क्वेशन कोन कही यह다가 कर सकता हो तो देखें, यहाँ पर दो equation है, variable तीन है, तो एक को हम कुछ भी put कर सकते हैं, अब कुछ भी मतलब 0 put करना आसान होता है, तो हम क्या करते हैं, 0 put कर देते हैं, तो देखें, R को हम 0 put कर देंगे, तो R 0 put करते हैं, यहाँ पर यह 0 हो जाएगा, यहाँ पर R 0 put करते हैं, यह भी 0, यह भीbell 292 आरही हैyi जीरो पुट करते यह भी जीरो और ये भी जीरोगे तो हम कह सकते कि की इस कमांन तो देकियES 13 यहां पर और ini कुब इसका मांन तो देए थी यहांपर और कि यहां से हम क्या कर सकता है इस वैलू को निकाल लेंगा तो इसको भी हम कैसे लिख सकते हैं देखिए a cube कि ब्राबर होता है तो देखिए a plus b यहां हो जाए गए यहां पर देखिए a plus b के होल स्कॉयर के बराबर और माइनस कर देखाए पर हम 3AB यह फॉर्मुला नहीं पर आपको याद नहीं है उपको याद नहीं नहीं बना सकते हैं अगर आपको फॉर्मुला याद तो आपको घ्ल जल्दी करना पड़ेगा इस का माणने से पूछा गया और आपको आपको 169-10 करते हम 3AB यह भी कमान कितना दिया हुआ यहां पर यह 30-90 हो जाए गई है तो क्या कुशन पहले जैसे ही नहीं आ गया है यहां पर देखे तेरा और यहां माइनस करते हैं इसको तो तेरा गुणा में यहां कितना आ जा गए माइनस करके कुशन का राइट आंसर हमारा हो जाएगा यह कब आएगा जब हमें फॉर्मुले यहां पर याद होंगे अगला कुशन देख लेते हैं अगला कुशन दिया यहां पर देखे एक वस्तु का सूची मूलिये दो सुरूपे है अब दो यहां पर क्रेमिक छूटों के बाद डिसक करना है अब देखे जो भी हमारा प्रॉफिट होता है यह चीज आपको याद है बस मेरे हिसाब से तो दो ही चीज़े आपको पता होनी चाहिए दो चीज़े कौन-कौन से जो भी लाब होगा या हानी होगी वह हमेशा यहां पर कोश्ट प्राइस पर होने वाली है चाहे तो यह दो चीज़े अगर आपको याद है तो आप बहुत जल्दी कुशन सौल कर लेंगे यहीं से कॉंसेट निकल के आते हैं मतलब तो देखिए उसका जो मार्क प्राइस दिया गया है यानिके अंकित मूल यह और इस पर हमने क्या गया दस परसेंट का एक डिसकाउंट दे द देंगे तो इसका जो सेलिंग प्राइस निकल के आएगा वह कितना निकल के आएगा तो यहां निकल के आजाएगा मतलब 9-10 क्योंकि देखिए 10% का मतलब क्या होता एक बड़ता और 10 के ऊपर यह हमने यानिके एक बड़ता एक क्या चूट दे दित तो 9 में इसको बेच दि यह यह दिसकाउंट तो हमने दिया और एक दिसकाउंट और देने के बाद में फाइनली जो उसका सेलिंग प्राइज निकले के आएगा उसके हिसाब से वह कितने का आएगा 150 रुप्य आएगा मतलब ग्रहक के लिए तो देखे 150 रुपय क्या है यह उसका क्रेम मूली है और ज कौन सद्या है वह यहां पर हमें बताना है बस इसको हम यहां पर ऐसे लिख लेंगे क्योंकि एक बार डिसकाउंट देने के बाद में देखे इसको काट लेते हैं जीरो से इसको काट लेंगे तो देखे नो दुने में यहां जागई 18 और यहां जाए गई 15 मतलब फिर से है तीन परतिशत यानि को अपसंट डी हो जाएगा इस कुश्चन का राइट आंसर क्योंकि देखे परतिशत में क्या होता है हम वैल्यू को अपने मर्जी से छोटा या बड़ा कर सकते हैं परतिशत में कोई भी चेंज नहीं आता है जैसे माल लिए दो की चीज को हमने क्या परतिशत निकालने के लिए वैल्यू को चोटा या बड़ा बना सकते हैं इसलिए हमने क्या क्या वैल्यू को काट लिया अपनी साफ से एक डिसकाउंट देने के बाद में इतना सेलिंग प्राज आया लेकिन एक और दिया जिसकी वज़े से फाइनली उसने रियर सब्सक्रा को पार करने में कितना समय लगेगा या फिर आप इस कुशन को ऐसे भी सोच सकते हैं कि कोई गाड़ी 90 किलोमेटर की रफटार से चल रही है तो वह 180 मीटर की दूरी कितने सेकेंड में कवर करेगी अब देखें यहां पर दिये गए 90 किलोमेटर की दूरी है यानि के यहां प पांच बटे 18 से में मल्टिप्लाइ कर देंगे इस पीड बराबर क्या होता है देखें डिस्टेंस अपॉन टाइम ही होता है तो इसी फॉर्मिले में में वेल्यू पूट कर रहे हैं अब यह क्या है यह स्पीड निकल के आए उसकी मेटर पर सेकिंड में इस पीड अब कितनी आ जाएं इक सो ऐसी बटे में आजाए हैं है 35 अई त्रेंस अलिके एक सो नवी त्यक से में जाएंगा इसको समयरा design यहां फिरपर फ्वुद को पार करYou लेंग्वेज का ही यहां पर खेल है बस सब कुछ चाहे दो खुद को पार कर रहे या फिर 180 मेंटर के दूरी को कवर कर रही है अंगला कुशन देखे रेश्यों से दिया गया आसानी सवाल है यहां पर यह दिदेखे ए बी का अनुपाद 45 रेश्यों 36 है और बी सी का अनुपा यहां पर देखे कीतना देदी माने जिए 95 रेश्यों यहां पर मैंने माना डी दे दिया है मैं यहां पर कि ले लेते हैं कुछ भी चलो यहां पर पिर से ऑन दिया 야 ने करेंगा और या झालए झालने के लिए 8 таких कि नहीं इसमें ल Dafür क्रेंगं मुल्टिप्लाइ कर देते हैं एक वालों का ए में और वालों का और विसे सुरू हैं फ तो किसले में की अरे हैं जोनगे झाल को सोला सुंट है किसे गया तो हूं सब güvgal 5 25 बांदरा सबम देखें जो क्या आ Mitsubmen करते क्यों है तो इसका प्रूब भी हम देख लेते हैं ताके आपको कोई ळला किठा लिखा यह तो भूली घाएक तो पता ही निचल ढूँत कितना होगा तो मिलाकर करके जो मैंने बताए है वह यहां पर आपको देखने दाब बस वांच वांच फाहर लिखने मैं ने दो दुन का दो दूना, चार चार छोगुत सोला तो यहां चार रेचित पांच था, यह 4 रेचव, 5 नेंच दूलना यह 향. और उसकेई बात, नीचे देता है, यहां पर, C है दो रेचिता है, अब देखें, यहां पर यह यह C है और यह D है और जो वैल्यू जिसके सामने होती है वो हम उसको बढ़ा देते हैं यहां पर यह हमने पहले सीख लिया था तो देखिए यहां दो दो आ जाएगा इसलिए देखिए हम क्या करते मुल्टिप्लाइब करते हैं चार दुना आड़ दुना सोला आगया और हमने कुछ मिस्स कर दिया है क्या यहां पर देखिए दूर पाशिकन पांच पांस्तिया पंदर तीन और चोड़ देखिए तो कुल मिलाकर करके ऐसे ही मर्ज आपको करना है लास्ट हो यानि कि सुरू वाला गर एंड वाला आपसे पूछ ले जाया तो आपको पूरा लिखने की जूरुत नहीं है तब कि आप मल्टिप्लाइ कर देंगे और जो बात में कट रहा है उसको काट देंगे बस कहने का मतलब यह आनि कि आपको कॉंसेप्ट को समझना है कि यहां पर हुआ कैसे यह ऐसे देखिए यहां पर हुआ है इसी कुशन को ले लेते चलिए अब हम यहां लिखा इसी इसी कितने दीया हुए सोला रेशो में यहां जा गई 35 तो यहां जा गई कि इसी इसी चीज को हम क्या है breath करते हैं Dz और देखें यहां पर यह रहाय है और देखें यहां पर दिया हुआ है यहां और सी कमान कितना यहां पर यह पूछा गया है यह ठीज़ को एक निकालने के लिए क्या जाएगा यहां पर देखिए मल्टिप्लाइब में करने नहीं है नंबर बड़ा है तो हम क्या करेंगे ऐसे ही इसको काट लेंगे यानि के लिखके कर लेते हैं चलिए हम यहां पर इसको पैंतालेश गुणा में हां लिखेंगे हम साहरे आज चाहरी साथ सब्सक्राइब तो 5,45 हो जाएगा यहां पर यह और 5,70 हो जाएगा 35 के उन्हों दुने में हो जाएगा यहां 18 और यहां हो जाएगा देगे 77 उडंचस तो 18 रेशो उडंचस क्या हो जाएगा इस question का right answer हो जाएगा कुछान आसान ही है मर्जी करना यहां पर यहां ज्यादा हाड नहीं है पर जब आपको बड़े रेशो दिये जाएगा यहां और यहां और यह कारिये को गिरम से 10 दिन और 12 दिन में पूरा कर सकते हैं कि यहीरे शें में खूरा करते हैं तो कारिये कितने दिनों में पूरा हो हो जाएगा तो देख यहां पर एक तो यह है दूसरा कोने घा है यहां पर क्या करते हैं वह दस दिन में कर लेता और 12 दिन Also यह रजी है यानि यह 가자 कि अदल देल है स्वी निकाल लेजा थी यहां पर यहां पर हमने निकाल लिया टोटल वर्क बराबर क्या होता है तो बराबर मिल जाएगा में टोटल वर्क कितना हुआ कार यह कितना हुआ है कार यह बहुत से कुछन तो कर लेते हैं पर यह नहीं पता होता है कि हो कैसे रहा है यह हम ऐसा ही क्यों कर रहे हैं ऐसा मन्में सवाल होना चाहिए तो देखिए यहां एक एक दिन एसे कारी शुरू करा एक दिन में छे कारी करेगा और यहां बी क्या करेगा एक दिन में पांच कारी करेगा एक एक दिन कारी कर रहा हूँ छोड़ गए तो देखिए एने एक दिन में छे काम किया बी ने एक दिन में पांच काम किया दो दिन मे कारिया कितना हुआ 11 11 काटेंगे दाट के करिए जाना तो पांस से मल्टिप्ला कर देदें इसको ग्यारा पंजे 55 तो पांस हमें इधर भी करना पड़ेगा तो कुल मिला करके हम कह सकते हैं कि हैं पर देखे इधर तो मैंने लिखा दिन इधर लिखा वर्ण तो देखे का हमने करते हुए बच तो कादिये बच्छा करेंगा आप 6 कि दर से कर NOW करेंगा या कि देखें 10 दिन तो हमने वहा लगा है और 5 काली और बचा हुआ उसको चैकर में कि पांच बटर भाड़ा काम ते पूरा यही घृत जाएगा अगर यही feels ऐसे पूछ जाए कि बीसे सुरू करते हुए तबानसर हमारा चेंज हो जाएगा तो ऐसे आपको ध्यान रखना है यह सिली मिस्टेक आपको नहीं करनी है है कि दीए गडिए यह पर चाल करतेrows संख्यां का ऊसाद संख्या कर्वे विवस्तित करने में नंट्वे संख्या और हैं distint 5 संक्या को लोगी इससे पेहले नी n Mechan scene just a और नीगा कि 50 अंग जोड़ेंगे तोह देख सकते हैं तो लिए हर जागा बीस और तीस 10-30 हो जाएगा 30-20-50 हो जाएगा तो बस मिड में 10 ही आएगा आसानी सवाल दाए तो कुछ नहीं करना गाई इसमें है अमल है मतलब 5-6 को काट अबने 5-20 चार तो क्या है इसमें दीखिए हैं हो जाएगा अब तीन बटे 5-20 निकाल लेंगा कितना हो जाएगा यहां पर यहां पर यहां पर दीखिए अलकोहल हो जाएगा तो बारा प्लस चार शोला लेटर तो यह दूनुचीज आगए टोटल ह 20 तो 6 कितना बचेगा पानी 4 लेटर बच जाएगा तो सी हो जाएगा इस कुशन का राइट आंसर अगला कुशन यहां पर देखिए यह दि दो बार गेट ए और बी एक साथ कारिये करते हैं तो जलाशे देखिए 6 घंटे में भर जाएगा अब देखिए गेट ए जलाशे को बी गेट से 5 घंटे तेज भरता है अब तेज बार गेट ए जलाशे को कितने घंटे भर सकता है ऐसा कुशन में देखिए आपको दिक्कत हो सकती है क्योंकि यह जल्दी से आसानी से ऐसा नहीं कि बेसिक साब इसको सौल कर लेगे इसका जो बेस्ट मेथड होता है यानिके ब सौल करके आंसर हम निकाल सकते हैं बिन और समय हमें देना पड़ेगा तो इतना समय होता नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको पूट करके ही सौल करेंगे अब देखिए और भी एक साथ क्या करते है उसको 6 घंटे बल लेते और ए जलाशे को गेट बी से 5 घंटे तेज भरता है देखिए हमारा क्या है थो देखिए यह क्या करता है उसको माल लीजे एक प्रता इसको इसे पांच घंटे तेज भरता है अब अगर मैंने माना कि बी को जलासे भनने में एकस घंटों का समय लगा एको कितना लगा होगा एक्स माइनस के 5 गंट है क्योंकि वो 5 गंट उससे कम टाइम में भर या है और दोनों को भरने में क्या लगेगा टाइम कितना लगेगा कुश्चन में गिवन है 6 गंट लगे यानि कि एक बटे 6 यहां पर हमने ले लिया तो हमसे पूछा क्या गया है कि ए जलासे को कितने गई निकालनी है तो देखिए एक यहां पर पूछी गई हमसे कि एक इतने घंटों भरेगा अब एक यहां पर अगर हम रखेंगे यहां पर कुश्चन दिया गया कि बी यह पांच गंटे तीज भरता है तो यहां पर हम पिलस करने चान लगाएंगा तो यहां पर आ जा गए बी आप देखिए एक हमसे पूछी कई है हमने माना कि ए उसको फांच गंटे बर आगा तो इससे पांच घंटे बर आगा तो पॉसिबल यह नहीं है तो अगर हम विए कम ले लेकर बी ऑपशन वी उठा लें कि माले जी उसको दस गंटे भदिया तो एगी उसको फांच हें यहां जाए गई यह न पॉन सीक्स लेकर आना है यहां पर बन अपोन 5 लस करदें यहां ऑन पॉन टैन दोनों की क्रोस् मिल्टिप्लाई के हम ने तो 1050 और 1050 और 15 की त्या 15 15 तो चलिए हैं गव्र गलत हो जाएगा हूं तो यह यां पर देखें हैं करहें मैंने लिए तो ऐसाँ वो नहीं है यह जलासे को देखिए गेट B से 15 घंटे तेज भरता है 15 घंटे तेज कुन भरिया अगर मैं इसको यहां पर ऐसे रख लेता हूं चलिए माल लेते कि A X घंटे में उसको भरेगा तो B कितना टाइम लेगा उसको बिनने में B इससे 5 घंटे तेज भरेगा हो तो X पिलस के 5 टाइम यहां पर वो लेने वाला है तो देखिए यहां पर माल लेते हैं उसको A को टाइम लेगा 5 घंटे तो B को कितना लेगा उससे 5 ज्याद इतने घंटे लगेगे 15 घंटे लगे जोगी वह पांच घंटे के बर्या तो दसी कि यहां जाए कर देंगे मिन की तो पच्चिस पंदर इकम 15 हो जाएगा दसी कम तर पंदर दस पच्चिस बटे में आ जागा हैं यहां पर यहां पर सिली मिश्टेक नहीं करने थी जैसे मैंने शुरू में लिख जाए तो आपको समय ले करके थोड़ा सोच के सौल करना है क्योंकि बिठाने में देवर आपने दिक्कत हो गई तो गलत आंसर आपका भी आ सकता है जितनी कलते करने हैं आपको मौक टेस्ट में करनी है एक्जाम होल में नहीं करनी है अंगला कुशन दियागा है यहां पर देखे ब्याज की गणना वार्षिक चक्रुदिब आधार पर करते हुए राहुल देखे किसी निश्चिल धनराशी को साथ परतिशत वार्षिक चक्रुदि ब्याज की दर पर दो वर्सों के लिए निवेशित करता है यदि दो वर्स के अंत में उसे 11700 रुपे ब्याज पराप्त होता है तो वह शुरू में कितनी धनराशी निवेश करता है आसान सवाल है यहां पर देखे ऐसा ही सवाल हमने प फ्रेशिन वैल्यो कितना जागा 2210 और पर यहां पर ने लिए वह लिए पांच है पोर इस पांच के ऊपर हमें प्याज मिलाए तो तो हमारा मिश्रिधन कितना जाए गार्ट हो तो देखे हमारा 25 है और मिश्रदन हो गया हमारा 64 तो ब्याज हमें मिल गया कितना का ब्याज मिला हमें दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो दोनों का डिफरेंस हमने कर दिया है पर कितना जागे 9 सब्सक्राइब देखे में जो हमें 29 मिलेगा 39 मिले गया हमें 11700 का मिला है यह कर दिया गया हमें यहां सब्सक्राइब करते हैं तो अगले वीडियो को करते हैं तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाय जहीं